Target with Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से यूपीएसआई के रैंकर्स विद्यार्थियों, आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन है। आज हम बात करते हैं एक महत्वपूर्ण टॉपिक की हिंदी में, वो उसका नाम होता है शब्द रचना। यानी यहाँ पर आज हम बात करेंगे शब्द रचना पर बात करेंगे। एक ऐसा महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसके बारे में ज्ञान होना सबको अति आवश्यक होता है कि शब्द रचना क्या होता है, शब्द रचना कहाँ से आया, शब्द किसे कहते हैं, आदि आदि इस इसमें बात हम करेंगे। आप अगर ये टॉपिक दिमाग में आया, शब्द रचना आया, तो सबसे पहले हमको ये अपने मानस पटल को संदेश देना चाहिए कि शब्द क्या होते हैं, तब तो हम रचना की बात करेंगे। तो शब्द क्या होते हैं, सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं। यहां पर अगर हम बात करते हैं शब्द की, तो देखते हैं कि शब्द से पहले क्या है, यानी शब्दों का निर्माण कैसे हुआ है। तो शब्दों के निर्माण के पहले अगर हम बात करें तो हमको मिलेगा वर्ण की बात मिलेगी, यानी यहां पर हम वर्ण की बात करेंगे। और वर्ण से पहले भी अगर हम निर्माण की बात करते हैं तो हमको क्या मिलेगी, ध्वनि मिलेगी। यानी एक क्रमिक विकास है। यानी सबसे पहले हमारा क्या आया, ध्वनि आया। ध्वनि के बाद से हम किस में गए, वर्ण पर गए, और वर्ण के बाद हम किस पर आए, शब्द पर आए। यहां पर देखिए तो ध्वनि क्या है कि जब तक व्यक्ति या कोई भी बोलता है, केवल बोलता है, तब तक वह ध्वनि में बात करता है, यानी उसे हम क्या कहते हैं, ध्वनि कहते हैं। जब तक हम बोल रहे हैं तब तक ध्वनियां हैं। लेकिन इस ध्वनि को जब हम लिपिबद्ध कर देते हैं, यानी लिख देते हैं, तो जब हम लिख देते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, वर्ण कहते हैं। और मौखिक रूप से भाषा की सबसे छोटी इकाई को हम क्या कहते हैं, ध्वनि कहते हैं। लिखित रूप से भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या हो गया, वर्ण हो गया। और इन्हीं वर्णों के सार्थक समूह को हम क्या कहेंगे, शब्द कहेंगे।
यहां पर बात हो रही है सार्थक शब्द की, तो सार्थक समूह को हम क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। यानी कि शब्द जो होते हैं यह सार्थक रूप से भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। यानी ये भी क्या है? छोटी इकाई ही है। यानी ये भी क्या है? भाषा की छोटी इकाई है, लेकिन कैसी छोटी इकाई है? सार्थक रूप से भाषा की सबसे छोटी इकाई है। और इन्हीं शब्दों से मिलकर के वाक्य का निर्माण होता है। यानी एक क्रमिक रूप से यह विकास होता है। हम किस पर बात कर रहे हैं? इस शब्द पर आज बात कर रहे हैं, यानी शब्द रचना पर हम बात कर रहे हैं। तो आइए शब्द रचना को अगर हम देखते हैं तो यहां पर आपको अब शब्द तो हम जान गए कि किसे कहते हैं, जो सार्थक मेल को ही हम क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। यानी शब्द कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। पहला कौन सा शब्द हुआ? पहला शब्द होता है सार्थक शब्द होता है। पहले हम सार्थक शब्द की बात करते हैं और दूसरा क्या होता है? निरर्थक शब्द होता है। यानी पहला सार्थक शब्द और दूसरा निरर्थक शब्द होता है, जिसमें व्याकरण में निरर्थक का कोई महत्वपूर्ण स्थान नहीं है। यानी इसका व्याकरण शास्त्र में निरर्थक शब्दों का कोई योगदान नहीं होता है, बल्कि किसका होता है? सार्थक शब्दों का ही होता है। लेकिन आप बोलचाल की भाषा में क्या करते हैं? सार्थक के साथ निरर्थक लगाते रहते हैं, सार्थक के साथ निरर्थक बोलते रहते हैं, कभी-कभी निरर्थक के साथ आप सार्थक बोलते रहते हैं। जैसे आप आए दिन आ, तमाम स्थानों पर आप बोल देते हैं मुझे चाय शाय चाहिए, चाय साय या चाय वाय जो भी चाहिए, आप ऐसा बोल देते हैं। तो मान लीजिए आपने लिख दिया चाय वाय लिख दिया या चाय शाय लिख दिया, जो भी आप निरर्थक का कुछ ऐसा नहीं है कि क्या लगाया जाएगा। अगर मान लीजिए पानी ओनी लिख दिया, पानी ओनी ऐसे लिख देते हैं, पानी ओनी बोल देते हैं, तो प्रायः आप लिखते नहीं हैं, बोलते ही हैं निरर्थक शब्दों को, लेकिन कभी-कभी आप लिख भी देते हैं। तो ये इसका मतलब कुछ होता नहीं है, ये सिर्फ लग गया है तो ये निरर्थक है, इसका कोई अर्थ नहीं होता है। बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जैसे आमने सामने, आमने लिख दिया, आमने सामने लिख दिया, तो आमने सामने लिख दिया तो आमने तो मतलब कुछ नहीं है, लेकिन सामने का कुछ न कुछ मतलब है। तो सार्थक के साथ निरर्थक शब्द भी आते रहते हैं, लेकिन इन निरर्थक शब्दों का भाषा में कोई महत्वपूर्ण स्थान, व्याकरण में कोई महत्वपूर्ण स्थान नहीं होता है।
अब इन्हीं शब्दों को हम शब्द रचना कहते हैं, यानी शब्द को हमने क्या किया, रचित किया, यानी भिन्न भिन्न शब्दों को, भिन्न भिन्न भाषा के शब्दों को हमने समावेश किया या परिवर्तित शब्दों को हमने समावेश किया, तो इसे हमने शब्द रचना कह दिया। अब रचित किए तो किन आधारों, यानी दो आधारों पर हमने रचित किया। शब्द कैसे रचित कर रहे हैं, शब्द रचना कैसे हो रहा है, तो दो आधारों पर शब्दों की रचना हो रही है। वो दो आधार कौन-कौन से हैं, इसको हम लोग देखते हैं। तो यहां पर अगर हम देखें तो देखेंगे शब्द रचना को अगर हम देखते हैं, शब्द रचना, अब यहां पर इसको दो भागों में हम विभाजित कर देते हैं, ठीक है, दो भाग में विभाजित कर देते हैं। पहला जो विभाजन होता है उसे हम कह सकते हैं स्रोत के आधार पर शब्द, स्रोत के आधार पर शब्द, पहला विभाजन। या इसी को हम क्या कहेंगे, उत्पत्ति के आधार पर शब्द भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, उत्पत्ति के आधार पर शब्द, ऐसा हम लिख भी सकते हैं और बोल भी सकते हैं, आधार पर शब्द। अब यहां पर यह देखिए कि स्रोत के आधार पर शब्द हुए या उत्पत्ति के आधार पर शब्द हुए, बात एक है। अब इसको हम विभाजित करेंगे, कितने रूपों में विभाजित करेंगे इसको देखा जाए, लेकिन इसका जो द्वितीय विभाजन है वह विभाजन है रचना के आधार पर शब्द, रचना के आधार पर शब्द, या इसे हम कह सकते हैं बनावट के आधार पर शब्द, रचना या बनावट के आधार पर शब्द, बनावट के। अब यहां पर देखिए बनावट के आधार पर शब्द। अब ये देखिए इन दोनों को हम अब पुनः विभाजित करेंगे, यानी शब्द रचना हुआ और यहां पर जो है शब्द रचना में पुनः हम क्या करेंगे, इसका विभाजन करेंगे, यानी स्रोत के बेसिक कॉन्सेप्ट शब्द रचना को दो भागों में, स्रोत के आधार पर शब्द या उत्पत्ति के आधार पर शब्द, रचना के आधार पर शब्द या बनावट के आधार पर शब्द, इसको दो भागों में विभाजित किए। अब ये दो भागों में जो विभाजन हुआ तो अब इसको कितने भागों में हम विभाजित किए, ठीक है, यानी स्रोत के आधार पर शब्द या उत्पत्ति के आधार पर शब्द को हमने मुख्यतः चार भागों में विभाजित किया। गौणतः हम बात करेंगे, लेकिन पहले हम मुख्य की बात कर लेते हैं। तो मुख्य कितने रूप में हमने विभाजन किया, इसको देखते हैं। पहला जो विभाजन होता है, ठीक है, पहला हमारा जो विभाजन होता है उसको हम कहते हैं तत्सम शब्द। पहला विभाजन तत्सम शब्द, ठीक है। दूसरा जो विभाजन होता है वह तद्भव शब्द का होता है, तद्भव शब्द। तीसरा जो विभाजन होता है वह देशज शब्द में होता है, देशज शब्द। चौथा जो विभाजन होता है वह विदेशज शब्द में होता है, विदेशज शब्द में होता है। इसके बाद से जो हमारा विभाजन हुआ, यानी चार तो हमारे प्रमुख विभाजन हुए, और अगर पूछा भी जाए स्रोत के आधार पर या उत्पत्ति के आधार पर शब्दों को कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो आपका उत्तर होगा चार, यानी चार भागों में विभाजित किया गया। लेकिन इसमें दो पॉइंट और रह जाते हैं जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है या पूछ लिया जाएगा, ऐसा भी हो सकता है। आप जो है, जैसे अगर मान लीजिए यहां पर एक पॉइंट जो बढ़ेगा, ये मुख्य भेदों में नहीं आएंगे, बढ़ेगा क्या? संकर शब्द। कौन सा शब्द? संकर शब्द। यहां पर देखेगा ये जो श है ये दंत श है, न कि ये तालव्य श, ये तालव्य श नहीं है बल्कि ये संकर शब्द है। इसके अलावा एक और इसमें बढ़ेगा, वह होता है अर्ध तत्सम शब्द, अर्ध तत्सम शब्द, तत्सम शब्द। यहां पर अब कुल अगर देखेंगे, ओवरऑल अगर देखा जाए तो हमको छह इसके विभाजन मिलते हैं। लेकिन ये जो संकर शब्द हैं या अर्ध तत्सम हैं, इसको हम शामिल विभाजन में नहीं करते हैं, क्योंकि यह बाद में जोड़े गए हैं और इनका निर्माण किया गया है, इसलिए इसको हम प्रमुखता में शामिल नहीं करते हैं। आपको जब भी आएगा कितने होते हैं तो आप चार ही लगाएंगे और चार ही उसका उत्तर सही होगा। यानी इसको कितने भागों में विभाजित किया गया? चार भागों में विभाजित किया गया। एक तो यह हो गया इसका स्रोत के आधार पर विभाजन। दूसरा विभाजन रचना के आधार पर या बनावट के आधार पर शब्द की बात करते हैं। तो रचना के आधार पर या बनावट के आधार पर शब्दों को तीन भागों में विभाजित किया गया है। अब वो कौन-कौन से विभाजन हैं इसको देखा जाए।
यहां पर इसको थोड़ा सा हम ऊपर ले लेते हैं और इसको हम यहीं पर नीचे विभाजित कर देते हैं। इसको रचना या बनावट के आधार पर शब्दों को हम यहां पर विभाजित कर देते हैं, ऐसे विभाजित कर देते हैं। इसको इस प्रकार से समझ लीजिएगा, यानी इसको तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला जो विभाजन हुआ है वह रूढ़ शब्द हुआ है, ठीक है, रूढ़ शब्द पहला विभाजन। दूसरा जो विभाजन हुआ इसका, दूसरा जो विभाजन हुआ यह यौगिक शब्द में हुआ है, यानी यौगिक शब्द, यौगिक शब्द। और जो तीसरा विभाजन हुआ है, जो तीसरा विभाजन हुआ, तीसरा वह हुआ योग रूढ़ शब्द में हुआ, योग रूढ़ शब्द, ठीक है। तीन भागों में रचना के आधार पर या बनावट के आधार पर हमने क्या कर दिया, विभाजित कर दिया, ठीक है। यहां पर आप देख सकते हैं। तो रचना के आधार या बनावट तीन, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द होते हैं। ये ओवरऑल शब्द रचना हुए। वाक्य रचना दूसरी चीज है, उसको हम बाद में बात करते हैं, उसको डिटेल से बात किया जाएगा। पहले हम इसको क्लियर करते हैं, इसको समझाने का आपको प्रयास करते हैं। यहां पर यह देखिए कि जो शब्द रचना है यानी उत्पत्ति के आधार पर जो विभाजन हुआ, इसमें अब हमको ये समझना है, जो क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है वो यहां से पूछा जाता है कि स्रोत के आधार पर जो शब्द है उससे हमसे बात की जाती है। इसके आधार पर कि तत्सम शब्द क्या होते हैं, तद्भव शब्द क्या होते हैं, देशज क्या होते हैं, विदेशज क्या होते हैं, संकर क्या होता है या अर्ध तत्सम क्या होता है। तो एक एक करके इसको समझते हुए चलते हैं ताकि यह बातें आपको क्लियर हो जाएं। आपको जो रटने की परंपरा है उस परंपरा से थोड़ा बहुत निजात मिल सके, थोड़ा बहुत मोहलत मिल सके कि हम रटें मत, हम पहले समझें, उसके बाद से अगर कुछ बचते हैं तो उस पर हम प्रैक्टिस कर लेंगे। यहां पर तो इसमें सबसे पहले हम आते हैं तत्सम शब्द पर आते हैं कि तत्सम शब्द होते क्या हैं, यह कैसे आए। देखिए ये कायनात है और कायनात की ये विशेषता है, संसार की ये विशेषता है कि चेंजेबल है। यह पूरा प्रकृति भी चेंज होती है समय अनुरूप। वैसे भी भाषाओं, भाषा का भी जो परिवर्तन है वो भी सुनिश्चित है।
समय काल परिस्थितियों के आधार पर भाषाएं जो होती हैं वह परिवर्तित होती रहती हैं और परिवर्तन होना लाजमी भी है। इसी के आगोश में यह भाषा परिवर्तित, जैसे भाषा का परिवर्तन हुआ, अनेक भाषाएं आई, वैसे उस भाषा उस भाषा के साथ साथ जो बोलचाल की भाषा है वो भी परिवर्तित हुए, लेखन की जो भाषा है वो भी परिवर्तित हुआ। अब किसी शब्द में, किसी भाषा में कुछ नाम और थे, उसी को थोड़ा बहुत परिवर्तित करके कुछ और नाम दे दिया गया। तो एक क्रमिक विकास हुआ। क्रमिक विकास होता कहां से है, इसको थोड़ा सा समझिए। होता क्या है कि प्रारंभ जो होता है वह शब्द में प्रातिपदिक शब्द होता है। संस्कृत में कहा जाता है एक प्रातिपदिक शब्द होता है, एक पद होता है। तो प्रातिपदिक क्या होते हैं, इसको भी अभी बात करते हैं। सबसे पहले जब हमारा विकास हुआ तो भाषा के रूप में हमने क्या पाया, संस्कृत को पाया। इसको ध्यान से समझिएगा, अगर इसको आप समझ गए तो आप समझिएगा कि आपको थोड़ा सा आसान हो जाएगा तद्भव तत्सम समझने में, कैसे ये हो रहा है। भाषा के रूप में अगर हम कहते हैं कि सबसे पहले कौन सी भाषा आई, तो सबसे पहले हमारे सामने संस्कृत आ रही है। यानी संस्कृत में बोला भी जा रहा है, संस्कृत में लिखा भी जा रहा है, संस्कृत हमारी दैनिक दिनचर्या भी है। इसलिए संस्कृत को हम क्या कहते हैं, देव भाषा भी कहते हैं, आज भी है। आप प्रायः देखेंगे कि संस्कृत में ही बहुत सारे श्लोक हैं और संस्कृत में ही वाचन भी होता है। संस्कृत को इसलिए देव भाषा भी कहा जाता है, संस्कृत को क्लासिकल भाषा भी कहा जाता है, संस्कृत को उन्नत भाषा भी कहा जाता है और संस्कृत को भाषाओं की माँ या भाषाओं की जननी या भाषाओं की माता कहा जाता है। आप जो इसकी उपाधियां दे लीजिए, सब उपाधियां इस पर सुशोभित होती हैं। यानी संस्कृत हुआ, संस्कृत से धीरे धीरे समय समयानुसार परिवर्तन हुआ और संस्कृत से हमने क्या किया, पाली में परिवर्तन हो गया, यानी पाली भाषा आ गई। बौद्धकालीन समय आता है और यह धीरे धीरे क्लिष्टता के आधार पर, अन्य कुछ मान्यताओं के आधार पर ये थोड़ा परिवर्तित हो गया। यानी संस्कृत तो बोला ही जाता था, अब वहां पर पाली भाषा भी बोली जा रही है। चलिए ये तो हो गया, हम पाली में आए और पाली से हम कहां पर आ गए, प्राकृत में आ गए। कुछ और समय बीता बीता, यहां पर क्या प्राकृत भाषा बोली जाने लगी। चलिए ठीक है, प्राकृत से हम कहां पर आए? अपभ्रंश पर आए। संस्कृत, पाली, प्राकृत, इसके बाद कहां पर हम आते हैं? अपभ्रंश पर आते हैं। ठीक है, यहां पर अपभ्रंश भी बोला जाने लगा। इसके बाद से यहीं से अवहट्ट का विकास होता है, यानी एक भाषा आती है बीच में, हम जब साहित्य पढ़ाएंगे तो साहित्य में इसका डिटेल चर्चा करेंगे। यहां पर मैं बस सिर्फ इतना समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि आपको ये बातें क्लियर हो जाए कि कैसे हमारा यह विकास हुआ है, कैसे तद्भव तत्सम का यानी तद्भव तत्सम आए हैं। अपभ्रंश का हुआ, अब अपभ्रंश से अपभ्रंश से अवहट्ट में विकास हुआ, अपभ्रंश से अवहट्ट में विकास हुआ, और यह अवहट्ट के बाद हम कहां पर आ गए? हिंदी में आ गए। यानी अवहट्ट से हमारा जो विकास हो जाता है वह हिंदी में हो जाता है। ठीक है, यहां पर देखिएगा, हमने संस्कृत से चलना प्रारंभ किया, यहां से यहां से हमने चलना प्रारंभ किया। संस्कृत से हमने पाली में आया, यहां पर आए, और पाली से हमने कहां पर आया? प्राकृत में आए, अपभ्रंश में आए, अवहट्ट में आए और हिंदी में आए। ये हम आते हैं। कहीं न कहीं शब्द यहां पर रहा होगा, कोई शब्द रहा होगा। अब वह शब्द जो है संस्कृत में बोला जाता होगा, कोई समय समय के अनुसार उस शब्द का परिवर्तन हुआ, पाली में कुछ और कहा जाने लगा, प्राकृत में कुछ और कहा जाने लगा, अपभ्रंश में कुछ और कहा जाने लगा, अवहट्ट में कुछ और, हिंदी में कुछ और कहा जाने लगा। मान लीजिए कि अब यहां पर जो संस्कृत में लिखा गया, जैसे अगर हम शब्द की बात करें तो एक कोई शब्द लेते हैं, मान लीजिए हमने लिखा हस्त लिखा, एक शब्द लिखा हस्त लिखा, ठीक है, संस्कृत में हस्त प्रक्षालनम, यानी हस्त लिखा, हस्त मतलब हाथ होता है। अब पहले आप मूल रूप समझिएगा, पहले हाथ नहीं था, पहले हस्त था। जो भी बोलते थे वो सभी लोग हस्त बोलते थे, ना कि हाथ बोलते थे। धीरे धीरे परिवर्तन हुआ, यानी संस्कृत में हम हस्त बोल रहे हैं, संस्कृत में हम क्या बोल रहे हैं? चाणक्य बोल रहे हैं, ठीक है।
संस्कृत में हम चणक बोल रहे हैं, संस्कृत में ही हम द्राक्षा बोल रहे हैं, ठीक है, बोल रहे हैं। संस्कृत में हम अट्टालिका बोल रहे हैं, संस्कृत में हम पाश बोल रहे हैं, संस्कृत में हम ग्राम बोल रहे हैं। यानी जो बहुत एक लिस्ट है सभी सभी शब्दों का, हमसे जो पूछा जाता है उसी पर हम बात कर रहे हैं। अब यहां पर यह देखिए कि ये समय काल के आधार पर ये परिवर्तन हुआ। मान लीजिए हो सकता है कोई नहीं बोल पाता हो या कुछ भी ऐसा हो, तो धीरे धीरे ये परिवर्तन हुआ और ये परिवर्तित होते हुए पाली से प्राकृत होते हुए यह हस्त चला आया कहां पर, हिंदी में चला आया। यहां से परिवर्तित होते हुए कहां चलाया, हिंदी में चलाया। और हिंदी में इसे कहा गया, हिंदी तक जब यात्रा किया तो यह हस्त से क्या बन गया, हाथ बन गया। ठीक है, हस्त से क्या बन गया, हाथ बन गया। यह चणक से जब चला, यानी संस्कृत में चणक से जब चला, तो यहां आते आते यानी हिंदी में आते आते यह चना बन गया। हिंदी में आते आते क्या बन गया, चना बन गया। और जब तक संस्कृत में था तब तक वह क्या था, चणक था। तो एक परिवर्तन हुआ। तो जब तक यह संस्कृत में हस्त था, जब तक यह संस्कृत में चणक था, तब तक इसका सांस्कृतिक मूल रूप प्रातिपदिक था। क्या था? तब तक यह जो है शब्द का मूल रूप क्या होता है, प्रातिपदिक होता है, यानी तब तक यह प्रातिपदिक था। ठीक है, और हिंदी में यही हस्त यही चणक नाम देखेगा, जब तक संस्कृत में है तब तक यह हस्त है और संस्कृत का शब्द है, लेकिन हिंदी में यही हस्त हस्त ही लिखा जाता है। हिंदी में यही हस्त हस्त ही लिखा जाता है, यही चणक चणक लिखा जाता है, यही द्राक्षा द्राक्षा लिखा जाता है। तब जो है इसे हम क्या कहते हैं, इसको हम कहेंगे तत्सम शब्द कहेंगे, तत्सम शब्द कहेंगे। ध्यान से समझिएगा। और जब यही परिवर्तित हो जाता है और परिवर्तित होकर के यह चना लिखा जाता है, परिवर्तित होकर यह हाथ लिखा जाता है, यह भी हिंदी में ही लिखा जाता है। तो जब यह हस्त हाथ हुआ, चणक चना हुआ, तब इसे हिंदी में कह दिया गया, इसके हम कह देते हैं तद्भव शब्द कह देते हैं। इसको हम क्या कह देते हैं, तद्भव शब्द कह देते हैं।
यहां से एक, यह कैसे एक विकास क्रम होता है, विकास की यात्रा चलती है, उस विकास की यात्रा को अगर हम समझ लेते हैं तो हमको समझना आसान होता है, यानी धीरे-धीरे हमारा परिवर्तन होता है। तो यही स्रोत के आधार पर देखिएगा, मैंने बताया था स्रोत के आधार पर, यानी ये स्रोत कहीं से मिला है संस्कृत से, स्रोत के आधार पर या उत्पत्ति के आधार पर इसको चार भागों में विभाजित किया गया, जिसको मैंने आपको पहले ही एक ग्राफ के द्वारा समझा चुका है। अब मुझे ये देखना है कि अगर है तत्सम है तो कौन से हैं या परिभाषा क्या होती है। इसी को अब हमको क्या करना है, धीरे से परिभाषित करके यानी परिभाषाओं में ढाल देना है और एक एक को समझते हुए आगे चलना है। वर्तमान जो समय है उसमें देखिएगा कि अर्ध तत्सम की बड़ी ही महती भूमिका आ रही है। मैं देखा हूं कुछ एग्जाम में अर्ध तत्सम को लेकर के अब बात आ रही है, जो पहले नहीं हुआ था, पहले नहीं पूछे जाते थे। लेकिन ऐसा नहीं था कि अर्ध तत्सम था ही नहीं। अर्ध तत्सम किसे कहते हैं, उसमें कौन-कौन से शब्द आते हैं, कैसे आते हैं, उसकी भी हम बात करेंगे। तो पहले हम क्रमिक रूप से तत्सम चलेंगे, तत्सम से तद्भव का विकास होगा। तो तत्सम की परिभाषा क्या होगी, तद्भव की परिभाषा क्या होगी, देशज क्या होते हैं, देशज कहां से आया और कितने भागों में इसको हम विभाजित किए हैं, इसकी हम बात करेंगे। तब जाकर के हम विदेशज की बात करेंगे और उसके बाद हमने संकर शब्द की भी हम बात करेंगे और हम अर्ध तत्सम की बात करेंगे। तो आइए चलते हैं, अब हम बात करते हैं तत्सम शब्दों की बात करते हैं, यानी तत्सम शब्द पहला ही नाम है। यानी अगर हम बात करें इसके निर्माण की तो ये किससे बना है, तत् से बना है और धन सम से बना शब्द है। दो शब्दों से बना हुआ ये शब्द है। तत् धन सम से बना शब्द क्या होता है, तत्सम होता है। तत् मतलब होता है तस्य, तत् को तस्य भी कहते हैं, सम मतलब समान। अब तस्य मतलब होता है उसके, ठीक है, समान, उसके समान। अगर हम शाब्दिक अर्थ की बात करें तो यानी उसके समान कैसा, क्या उसके समान, क्या उसके समान नहीं, इस पर हम बात करते हैं।
यानी तत्धन, अगर हम परिभाषा तत्धन सम से बना शब्द तत्सम होता है, जिसमें तत् का अर्थ तस्य अर्थात उसके, सम का अर्थ समान होता है, अतः कहा जा सकता है कि तत् तत्सम का अर्थ उसके समान होता है। हम परिभाषाओं पर बात कर रहे हैं। अब उसके समान होता है तो ये तत्सम क्या है? संस्कृत का शब्द है। आप देखिएगा कि तत्सम क्या है? संस्कृत का शब्द है। संस्कृत का मैंने अभी बात किया है कि कोई संस्कृत का शब्द हो, संस्कृत का वह शब्द जो बिना परिवर्तन के ही हिंदी में लिखा जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? तत्सम शब्द कहते हैं। उसको हम संस्कृत का शब्द नहीं कहेंगे। संस्कृत का शब्द कब कहेंगे? जैसे अगर मान लीजिए हमने लिखा क्षीर लिखा, ठीक है, ये शब्द लिखा क्षीर लिखा, तो संस्कृत में इसको हम क्या कहेंगे? क्षीर कहेंगे। संस्कृत में हमने लिखा यव लिखा, हमने संस्कृत में कहा यव कहा, लेकिन यही क्षीर कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। संस्कृत का ऐसा शब्द है जो हिंदी में लिखा जाता हो, यानी यही क्षीर आ करके यहां पर लिख दिया गया, हिंदी में क्या लिख दिया गया? यहां पर भी क्षीर लिख दिया गया, यहां पर भी क्या लिख दिया गया? यव लिख दिया गया। किसमें? हिंदी में। हिंदी भाषा में हमने क्या कर दिया? इसको क्षीर लिख दिया। इस संस्कृत को यव को हमने यव लिख दिया, कोई परिवर्तन नहीं किया। तो जब हिंदी में हमने लिखा तब यह संस्कृत का शब्द न होकर के अब कहा गया ये क्या है? यह तत्सम शब्द है। ये क्या है? तत्सम शब्द है। शब्द में कोई अंतर नहीं है, ध्यान रखिएगा। बस क्या है, भाषा यानी संस्कृत में इस शब्द को संस्कृत का शब्द कहा जा रहा है, क्षीर को, ये संस्कृत का शब्द है, और हिंदी में इसी क्षीर को कहा जा रहा है ये तत्सम शब्द है, इसी यव को कहा जा रहा है ये तत्सम शब्द है। बस यही है। तो परिभाषाएं, संस्कृत का ऐसा शब्द जो बिना परिवर्तन हुए हिंदी में लिखा गया उसे हम क्या कह दिए? तत्सम शब्द कह दिए। हम कोई अंतर नहीं है, संस्कृत और तत्सम में कोई अंतर नहीं है, लेकिन आप यह नहीं कह सकते हैं कि संस्कृत का ऐसा शब्द जो जो हिंदी में लिखा गया उसे हम संस्कृत का शब्द कहते हैं। नहीं, तत्सम शब्द कहते हैं उसको हम। संस्कृत का शब्द अब वो नहीं रह गया, अब यहां पर नाम इसके क्या हो गए, क्षीर या यव क्या हो गया, यह तत्सम शब्द हो गया। तो परिभाषाएं क्लियर, एक बार पुनः परिभाषा देख लीजिए। संस्कृत का ऐसा शब्द जो बिना परिवर्तन के ही हिंदी में लिखा जाता है तो ऐसे शब्दों को हम तत्सम शब्द के नाम से जानते हैं। आपको मैंने यह लिखा, ऐसे बहुत सारे शब्द आपके सामने आएंगे। अब यह तो हमारा तत्सम शब्द हुआ, समय काल परिस्थिति के आधार पर परिवर्तन, जैसा मैंने आपको बताया, भाषाओं का परिवर्तन हुआ, भाषाओं का क्रमिक परिवर्तन हुआ। अब ये जो परिवर्तन हुआ तो अब किस नाम से जाना गया, तो उसको कहा गया यह तद्भव शब्द है। परिवर्तन अगर हुआ है तो, नहीं हुआ है तो कोई बात नहीं। अब यहां पर कुछ हम तत्सम शब्दों को देखेंगे कि क्या है, और उसके तब हम देखेंगे, बाद में हम तद्भव शब्द की बात करेंगे। तो आइए कुछ तत् कुछ तत्सम शब्दों को देखते हैं। तो आइए यहां पर लिखे हुए हैं, आप देखिए। जैसे मान लीजिए कि वासगृह लिखा गया है, तत्सम का शब्द है वासगृह। पाणिग्रहण शब्द है, लवण शब्द है, अग्नि शब्द है, कर्पूर शब्द है, कोकिल शब्द है, पारद शब्द है, अट्टालिका है, क्षीर है, यव है, उष्ट है आदि तमाम शब्द हैं जो किसमें तत्सम में लिखे जा रहे हैं, हिंदी में लिखे गए यानी तत्सम में लिखे गए। अब इसका ये तो हमारा तत्सम रूप हो गया। चलिए ठीक है, हमको पूछा जाता है कि किसका तत्सम क्या है, और या उस शब्द का तद्भव पूछा जाएगा या उस शब्द का तत्सम पूछा जाएगा। आप यहां पर देखिए थोड़ा सा, अब हम ये तो हमने तत्सम शब्द का बताया, अब तद्भव शब्द के रूप में थोड़ा सा हम परिभाषित कर लेते हैं, तब हम चलते हैं तो उसके बाद इसको हम बात करते हैं। अगर हम तद्भव की बात करें तो हम बात करें तद्भव शब्द की बात करें तो तद्भव शब्द किसे कहते हैं? तो तत्धन भव से बना शब्द तद्भव होता है, और तद्भव का अर्थ क्या होता है कि उससे उत्पन्न या उससे निकला हुआ। किससे निकला हुआ? संस्कृत से निकला हुआ। यानी कि कोई ऐसा शब्द हुआ कि जो संस्कृत में लिखा जाता हो, संस्कृत में बोला जाता हो, संस्कृत से पालि में आया, पालि से होते हुए वह हिंदी में आ गया, पुनः ध्यान से सुनिएगा कि संस्कृत का ऐसा शब्द जो पालि से होते हुए हिंदी में प्रवेश करता है और हिंदी में लिखा जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? तद्भव शब्द कहते हैं। आसान शब्दों में, जैसे किताबों में, प्रायः सामान्य किताबों में लिख दिया जाता है कि संस्कृत के वे शब्द जो परिवर्तित होकर अपना रूप बदलकर या परिवर्तित होकर हिंदी में लिखे जाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? तद्भव शब्द कहते हैं। ये भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पर तद्भव शब्द क्या हुए? परिवर्तित हुए। हिंदी में जब लिखे गए, यानी कोई संस्कृत का शब्द आया और जब हिंदी में लिखा गया, हिंदी में उसको बोला गया और उसका रूप परिवर्तन हो गया, उसका रूप बदल गया, तब उसे हम क्या कह दिए? तद्भव शब्द कह दिए। तो यहां पर यह देखिएगा कि अब कैसे परिवर्तित हो जाते हैं। हम कुछ नियमों पर भी बात करेंगे, उस नियम के आधार पर भी हम बताएंगे कि तद्भव कैसे होते हैं या तत्सम कैसे होते हैं, कैसे आप ये जान पाएंगे या बहुत ज्यादा हमको रटना नहीं पड़ेगा, तो उसके भी कुछ नियमों पर हम बात करेंगे। तो पहले हम तद्भव शब्द को देख लेते हैं। यहां पर देखिए, अब तद्भव शब्द हैं तो पहले जहां पर हम संस्कृत का लिखे थे यानी तत्सम शब्द लिखे थे उसको देखते हैं और यहीं से हम परिवर्तित करते हैं। अब ये तो रहा हमारा तत्सम शब्द रहा, ये कौन सा रहा? तत्सम शब्द रहा। इस पर हम लिख सकते हैं तत्सम, लिख सकते हैं ऐसा। अब इधर हम लिख दें तद्भव शब्द लिख दें, तद्भव, ठीक। अब मान लीजिए वासगृह लिखा गया है, ठीक है। अब वासगृह का परिवर्तन हुआ संस्कृत में, या संस्कृत में लिखा गया वासगृह लिखा गया, इसको तत्सम में हम लिख दिए, यह परिवर्तित हो गया, किसमें हो गया? बसेरा में परिवर्तित हो गया। यानी हम वासगृह न कह करके अगर हम बसेरा कह देते हैं तो यह क्या हो गया? यह रूप तद्भव रूप हो गया। पाणी ग्रहण हम न करके हमने लिखा पानी ग्रहण कहा, पानी ग्रहण कहा, पानी ग्रहण। इसका सीधा सीधा क्लिष्टतावश समय अनुरूप यह क्या हो गया? परिवर्तित हो गया और पाणी ग्रहण पाणी ग्रहण न होकर के पानी ग्रहण हो गया। लवण जो है, पहले लवण कहा गया, लवण लवण न होकर के इसको क्या कह दिया गया? नोन कह दिया गया, नोन।
नोन का मतलब समझ रहे हैं, नून, जिसको आप लोग दाल में सब्जी में डाल करके खाते हैं, उसे ही हम नोन कहते हैं। मूल रूप से क्या है, यह नोन है, लेकिन प्रचलन में हम क्या कह देते हैं, नून कह देते हैं। तो आपकी इच्छा, लेकिन नोन मूल शब्द है। तो लवण का परिवर्तन किसमें, यानी इस तत्सम शब्द का परिवर्तन किसमें हो गया, नोन में हो गया। यही अग्नि परिवर्तित होकर के क्या हो जाती है, आग हो जाती है, और आग शब्द क्या हो जाता है, तद्भव हो जाते हैं, और अग्नि क्या हो जाते हैं, तत्सम हो जाते हैं। यही कर्पूर, कर्पूर, कर्पूर जो है क्या हो जाता है, कपूर हो जाता है। परिवर्तित होकर के क्या हो जाता है, कपूर हो जाता है। यानी कर्पूर किसमें परिवर्तित हो गया, कपूर में परिवर्तित हो गया। कोकिल, कोकिल जो है यह किसमें परिवर्तित हो जाती है, कोयल में परिवर्तित हो जाती है। कोयल को तो आप लोग जानते ही होंगे। तो कोकिल संस्कृत का शब्द किसमें परिवर्तित हो गया, कोयल में। पारद शब्द किसमें परिवर्तित हो गया, पारा में परिवर्तित हो गया, और यह तद्भव हो गया। अट्टालिका किसमें परिवर्तित हो गया, अटारी में हो गया, और यह अटारी क्या हो गया, तद्भव रूप हो गया। यह क्षीर जो है किसमें परिवर्तित हो जाता है, खीर में परिवर्तित हो जाता है, और खीर शब्द क्या हो जाता है, तद्भव हो जाता है। यव शब्द किसमें परिवर्तित हो जाता है, जौ में हो जाता है, और जौ तद्भव हो जाता है। उष्ट्र किसमें परिवर्तित हो जाता है, ऊंट में परिवर्तित हो जाता है, और ऊंट क्या हो जाता है, तद्भव शब्द हो जाता है। यानी कि यह एक परिवर्तिक रूप है संस्कृत का, यानी संस्कृत के शब्द का जब परिवर्तन हो गया, यानी हिंदी में उसका थोड़ा परिवर्तित होकर के रूप लिखा गया, तो उसी शब्द को हम क्या कहे, तद्भव शब्द कहे। संस्कृत के मूल शब्दों को जब हिंदी में हम लिखते हैं तो तत्सम होते हैं, और उसका परिवर्तित रूप क्या होता है, तद्भव होता है। यानी ये एक क्रमिक परिवर्तन हुआ। आशा है यह परिवर्तन आपको आ, समझ में आया होगा। अब एक जो बात बचती है कि बहुत ऐसे कितने शब्द होंगे कि जो परिवर्तित हुए, कितने को हमको याद करना पड़ेगा, कैसे याद करना पड़ेगा, तो इसको हम नियमों के आधार पर आपको बताने का प्रयास करेंगे कि आसानी से आपको इसके नियम समझ में आ जाएं कि कैसे अगर कोई शब्द लिखा गया है तो हम यह जानेंगे कि यह तत्सम का है या तद्भव का है, कैसे हमको पता चलेगा, कैसे हम इसको जानेंगे, कैसे हम इसको निकालेंगे, तो इसके बारे में हम बात करेंगे लेकिन कल। तो हम जो है अगली जो क्लास होगी उसमें हम उस नियमों पर बात करेंगे, तब जाकर के हम देशज पर बात करेंगे और इसके बाद हम विदेशज पर बात करेंगे। तो इनके रूप में हम क्रमिक रूप से देखते हुए आगे बढ़ते हुए चलते हैं। तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार। जय हिंद।